दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Aj Ayurveda में। दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं, देखो कई लोग सोचते हैं कि कुछ खाए पिए बिना ही Timing जो उनकी है वो बहुत ही ज़बरदस्त हो जाए, बहुत ही ज़्यादा हो जाए, unlimited हो जाए, तो क्या ऐसा संभव है? तो हाँ, आयुर्वेद में तो ऐसा संभव है, बिल्कुल है, क्योंकि आयुर्वेद में कुछ ऐसे ज़बरदस्त ज़बरदस्त नुस्खे दिए गए हैं जिनको करने से, जो टोटके दिए गए हैं जिनको करने से आपकी जो Timing है, चाहे आप बिल्कुल नामर्द सही, लेकिन उनको जब आप कमर से बांधेंगे, हाथ में बांधेंगे, उनको हाथ में पकड़ेंगे, तो आपकी जो Timing है वो unlimited हो जाती है। किस तरह से ये काम करती है, किस तरह से क्या क्या औषधियाँ, दो नुस्खे मैं बताऊँगा आपको आज, और इनको करने से आपकी समस्या ठीक हो जाएगी। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, आपके घर में छिपकली तो होंगी ही होंगी, छिपकली तो आपने देखी होंगी, छिपकली होंगी। तो कम से कम बहुत सारे लोगों ने हमसे भी मंगा के बनावा के मंगाई हैं इसकी जो छिपकली वाली Ring जो है, और बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट होता है। हाँ, unlimited तो नहीं, कई लोगों ने मुझे कमेंट करके बताया कि मेरे भाई मेरा एक भी मिनट तो नहीं था और मैं आधा घंटे तक टिक गया, एक घंटे तक टिक गया, या दस मिनट या पंद्रह मिनट तक टिक गया। तो इतना भी बहुत है, एक आम आदमी के लिए इतना भी बहुत है, unlimited ज़रूरी नहीं है, पूरी रात कौन क्या करेगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, छिपकली की पूँछ लेनी है। कौन सी, जैसे छिपकली, ये ये मान लो छिपकली है, ठीक है, ये उसकी पूंछ है, ठीक है, तो उसके इधर वाला हिस्सा, यहाँ वाला हिस्सा, ये तोड़ के वो अपने आप टूट जाता है। इससे कोई मतलब नुकसान नहीं, उसे भी कोई नुकसान नहीं, वो तो फिर से उगाता है। तो उसका कभी कभार खुद ही तोड़ देती है वो, अपने बचाव में कभी कभार खुद ही तोड़ लेती है। तो उसके जो इधर का यहाँ का Mota वाला हिस्सा है, वहाँ उसको हटाकर थोड़ा सा उसको काट के और अष्ट धातु की Ring बनवानी आपको, Ring उसमें आप उसको फिट करवा लो, मड़वा लो, किसी भी तरह से मड़वा लो। मड़वाने के बाद उसको आप छमनी में, इस वाली उंगली में, दाहिने हाथ की इस वाली सबसे छोटी वाली उंगली में आपको उसे धारण करना है। जब जब आप उसे धारण करोगे तो आपकी, देखो सबसे पहली बात यह है, इससे लाभ क्या क्या होते हैं। लाभ ये रहता है, आपका शरीर एकदम चुस्त फुर्ती चुस्ती रहती है और दौड़ लगाओगे उससे हाँफ हाँफोगे नहीं है, मतलब ज़्यादा बीपी हाई नहीं होगा, बीपी हाई की समस्या है वो भी ठीक आपकी रहेगी। और दौड़ लगाते हैं जो बच्चे, उनके लिए बहुत ही अच्छा है ये। वो अगर पहनेंगे तो ज़्यादा मतलब दौड़ ज़्यादा लगाएंगे और उनको ज़्यादा परेशानी महसूस नहीं होगी, थकान ज़्यादा नहीं आएगी। और जो लोग Timing के लिए ले रहे हैं वो जब इसको धारण करेंगे तो 10 से 15-20 मिनट आराम से Timing हो जाएगी। जिनकी 10-15 मिनट है तो उनकी कम से कम 2-3 घंटे तक तो हो ही जाएगी आराम से, इतना तो मुझे पता है, ठीक है। उसके बाद ये तो हो गया एक बात, इसको आप बनवा लेना अष्टधातु की Ring में किसी चांद आ, किसी भी छिपकली की आगे ये वाला हिस्सा उसकी, उसका डाल के उसमें और बंद करवा लो, मड़वा लो और उसको धारण कर लो। ये आपका हो गया। किसी भी दिन कभी भी कि, किसी भी टाइम करवा सकते हो। अब दूसरा उपाय जो है वो मैं बिल्कुल फ्री का बताने जा रहा हूँ, जो आप आपके घर में भी मिल जाएगा। आप शेविंग को करते ही होगे, शेविंग करते होगे, फिटकरी जानते होगे, फिटकरी आपको पता है। तो फिटकरी का टुकड़ा लेना है आपको, उसको घिसना है, खूब घिसना है, खूब इस तरह का बना लेना है, उंगली टाइप, उंगली टाइप बना लेना है। उसमें एक धागा बांधना है, इधर उधर से काट देना, दो अंगुल बराबर होना चाहिए फिटकरी का टुकड़ा। फिर उसमें धागा बांध के उसको कमर से बांध लो। जब भी आप संभोग करेंगे तो यकीन मानिए आपका टाइम मान के चलो पाँच मिनट है तो आपका बीस मिनट से कम नहीं रहेगा, ठीक है। बस इतना करना है, उसको घिस के फिटकरी, कच्ची फिटकरी को घिस के उसमें धागा बांध के उसको कमर पे, याद रहे कि वो रीढ़ पर ही रहना चाहिए, रीढ़ पे, ठीक है, रीढ़ पे रहना चाहिए, रीढ़ से इधर उधर ना रहना चाहिए। तो दोस्तों बस यही उपाय था, बहुत ही ज़बरदस्त सा उपाय है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करना, और जिन लोगों को कुछ मंगाना है, मान के चलो छिपकली वाली Ring मंगानी है, तो मुझसे संपर्क कर सकता है, मैं बना के प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो चलता हूँ, फिर मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक धन्यवाद। ख्याल रखिए अपना, अपने परिवार वालों का, अपने घर वालों का। नमस्कार।